Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की नई रिक्रूटमेंट के अपडेट के बारे में, जो कि वैकेंसी रिलीज की गई है सेल से, यानी कि steel authority of India limited की तरफ से परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज आउट की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली ये वैकेंसी रिलीज की गई है सेल और डीवीसी दोनों की एक ज्वाइंट वेंचर है। बोकारो स्टील प्लांट और बोकारो पावर सप्लाई का एक ज्वाइंट वेंचर है डीवीसी, यानी कि दामोदर वैली कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये दोनों का ज्वाइंट वेंचर है आपका SAIL, steel authority of India limited, SAIL का जो बोकारो डिवीजन है, बोकारो स्टील प्लांट और डीवीसी का, ये दोनों का ज्वाइंट वेंचर की तरफ से यहाँ पर एमटी की पोस्ट पर परमानेंट सरकारी नौकरी की वैकेंसी रिलीज की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी खासी अपडेट है और बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है परमानेंट जॉब्स के लिए। एमटी की रिक्रूटमेंट है, सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं। बट एक चीज़ यहाँ पर फोकस ये करना कि आपका जो जॉब लगेगा, आप सोचोगे सब किस में जॉब लगेगी, क्योंकि दोनों का ज्वाइंट वेंचर है, सेल का भी ज्वाइंट वेंचर है, सेल और डीवीसी दोनों का ज्वाइंट वेंचर है। बोकारो स्टील प्लांट और बोकारो पावर सप्लाई कंपनी दोनों मिलकर ये वर्क करती है और दोनों ही मिलकर ये ज्वाइंट वेंचर की रिक्रूटमेंट रिलीज की गई है। चलिए डिटेल में बात करते हैं कि कैसे अप्लाई करना है, किस तरह की पोस्ट है बेसिकली, और जब आपकी सिलेक्शन होगी तो कहाँ पर आपकी पोस्टिंग होने की संभावना है, सैलरी कितनी मिलेगी, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, गेट अलाउड है कि नहीं है, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और comment करके बताएं आपका ट्रेड ब्रांच कौन सा, आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री, ग्रेजुएट, आप जो भी हैं, और अपनी ड्रीम जॉब जरूर बताएं कि किस डिपार्टमेंट में आप जॉब करना चाहते हैं। चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन। सो गाइस, ये Official Notification है, वैकेंसी आपको दिखेगी डीवीसी यानी कि दामोदर वैली कॉरपोरेशन की तरफ से रिलीज की गई है। बट ये नोटिफिकेशन जो ज्वाइंट वेंचर होता है SAIL, steel authority of India limited और दामोदर वैली कॉरपोरेशन, क्योंकि मैं झारखंड का हूँ और ये टोटली बोकारो झारखंड में स्थित है, मैं धनबाद में रहता हूँ, इसके बारे में फुल्ली डिटेल्स मुझे पता है। और ये रिक्रूटमेंट देखो, दामोदर वैली कॉरपोरेशन डीवीसी, जो कि government of India behalf of B B P S C L बोलते हैं, यानी कि यहाँ पर टोटली होता है कि Bokaro power supply company limited जो बीपीसीएल है, यही सप्लाई करती है, जिसमें joint venture steel authority of India limited Damodar valley, यानी कि steel authority of India limited का जो कॉरपोरेशन है ये आपका Bokaro Bokaro power supply unit जो है और बोकारो स्टील प्लांट, ये दोनों मिल के ये प्रोजेक्ट चलाती है, जिसे हम बीपीएससीएल के नाम से ज़्यादा जानते हैं। यानी कि आपकी रिक्रूटमेंट जो लगेगी इस डिपार्टमेंट में लगेगी, लेकिन दोनों का ज्वाइंट वेंचर है। डीवीसी में जॉब लगेगी आपकी दामोदर वैली कॉरपोरेशन में, और आपका steel authority of India Bokaro steel plant, Bokaro power supply company limited, दोनों का ज्वाइंट वेंचर है। तो इसी डिपार्टमेंट आपको सरकारी नौकरी लगने वाली है। समझ चुके होंगे कि पोस्ट एक्चुअली में है क्या।
एक्चुअल ओके अब बात करते हैं ट्रेड एंड ब्रांच से रिलेटेड कौन कौन सी पोस्ट है। तो यहाँ पर टोटल पोस्ट है ज़्यादा नहीं, सत्रह पोस्ट है, बट बड़ी बड़ी पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। एमटी की पोस्ट है तो मैकेनिकल की इसमें टोटल नौ पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल की छः है और सीएनआई के लिए इसमें टोटल दो पोस्ट है, यानी कि सत्रह पोस्ट पर रिक्रूटमेंट रिलीज की गई है। मैंने अभी बताया था notification for recruitment of management training technical basis पे, टेक्निकल यानी कि टेक्निकल ब्रांच में रिलीज की गई एमटी मैनेजमेंट ट्रेनिंग की पोस्ट, जिसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास एज लिमिट 18 साल से लेकर 28 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें एज रिलैक्सेशन सभी को मिलती है, एस टी एस सी वालों को फाइव हंड्रेड, ओ वालों को थ्री इयर्स का। कैटेगरी वाइज देख लें कि general, S T S C, O B C और ई डब्ल्यू एस में कितनी कितनी रिजर्वेशन आपको यहाँ पर मिली है, एक बार इसे ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पर मैं बात करूँ कि रिलैक्सेशन मैक्सिमम एज लिमिट की, तो रिलैक्सेशन सभी कैंडिडेट को मिलेगी, एस टी एस वालों को मैंने बता दिया है। Valid marks in the GATE 2022, तो गेट जो है गाइस आपको रखा गया है, गेट स्कोर आपका मैंडेटरी है जो कि बताया जा रहा है, और यहाँ पर गेट जो चलेगा 2022 ही चलेगी, but not less than GATE 2022 marks according out of 100। Okay, बाकी बात ये पीरियड दैट यानी कि गेट 2023 भी 21 भी ये सब अपेयर हैं, तो ये सब नॉट अलाउड है, बट 22 अलाउड है, इतना ध्यान रखना। ओके, ब्रांच एक बार देख लो, एमटी की ब्रांच है इसमें मैकेनिकल में, तो mechanical, production, industrial engineering, production, industrial, thermal, mechanical ये सब अप्लाई कर सकते हैं। एमई की रिक्रूटमेंट है। इलेक्ट्रिकल में electrical, electronic instrumentations and power system, high voltage power electronics, power engineering सभी अप्लाई कर सकते हैं। सीएनआई के लिए जो रिक्रूटमेंट है यहाँ पर पोस्ट में, तो इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल, इंस्ट्रूमेंटेशन अप्लाइड या फिर इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन, इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन ये सभी अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, जिसकी दी गई है, इसी ब्रांच वाले एलिजिबल है यहाँ पे। ओके, तो एक बार मैंने ब्रांच डिस्कस कर दी, गेट आपका मैंडेटरी है 2022 ये भी बता दी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है आपका एसेंशियल जो इंजीनियरिंग की फुल टाइम डिग्री होनी चाहिए, 65% मार्क्स ज़रूरी है। ओबीसी, एनसीएल, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 55% मार्क्स यहाँ पर है तो चलेगी, जिसमें कि जनरल एसटी एससी वालों के लिए मैंने फिर से बता दी मेडिकल स्टैंडर्ड अच्छा लेवल का होता है और 155 सेंटीमीटर इसमें हाइट होनी ही चाहिए। वेट 45 के लिए कीजिए चलेगा। ट्रेनिंग प्रोबेशन पीरियड जो होता है इसमें वन ईयर का प्रोबेशन पीरियड होता है। और सैलरी मैंने बता दी, सैलरी आपको इसमें बहुत ज़्यादा मिलती है यार, सैलरी टेंशन ले लेने का ऑलमोस्ट पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार इंक्रीजमेंट तीन परसेंट मिला के आपकी स्टार्टिंग जो प्रोबेशन पीरियड तभी पचास लाख देता है और लगभग लगभग साढ़े तेरह लाख अप्रॉक्सीमेटली का यहाँ पर सर्टिफिकेट लागू हो जाता है। असिस्टेंट मैनेजर बनते बनते हाई लेवल सैलरी यहाँ पर इंक्लूडेड हो जाती है, बहुत ज़्यादा सैलरी आपको मिलेगी इस लेवल पे। मैंने एज वगैरह बता दी, आपकी हाइट बता दी, ट्रेनिंग पीरियड बता दी। अब जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका फॉर्म जो है आप ऑनलाइन फिलअप करना है, बट एप्लीकेशन फ़ी आपको लगने वाला है तीन सौ रुपये application fee general OBC EWS वालों के लिए। यहाँ पर S T S C, ex serviceman, P W D candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन चार्ज नहीं लगेगा। देखिए इसकी last date payment of fee है सत्रह अगस्त 2023 तक। एसबीआई कलेक्ट के जरिए आपको फ़ी पेमेंट करना होगा। अब जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है सत्ताईस जुलाई 2023 से स्टार्ट, सॉरी छब्बीस जुलाई से स्टार्ट हुई है और सत्रह अगस्त 2023 तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है अप्लाई करने के लिए। जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे डीवी के लिए, क्योंकि यहाँ पर गेट के स्कोर से तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही होगा ना, जो अप्लाई करोगे वो शॉर्ट लिस्टेड लिस्ट जारी कर दी जाएगी आपको, उसकी डेट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो यही अपडेट है और ये वैकेंसी अच्छी है एमटी की रिक्रूटमेंट, अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। ये दोनों का ज्वाइंट वेंचर है, ध्यान रखना, steel author Bokaro steel plant का और बोकारो सप्लाई पावर कंपनी का। ओके, तो गाइस यही बतानी थी। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।